Hello friend, welcome to my channel. फिर से Cook With Banaja में आप लोग को बहुत बहुत स्वागत है। और ये देखिए, मैं आज Makar-Sankranti Special Murmura ke Laddu लेके आई हूँ। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से बना है हमारा लड्डू, बहुत ही बढ़िया बना था। और ये देखिए कितने अच्छे से शेप भी दिया है मैंने, बहुत बढ़िया बना था। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। इसकी आवाज़ सुनिए, बहुत ही करारा आवाज़ है इसका। देखिए एक भी मुरमुरा इससे अलग नहीं हो रहा है, बहुत अच्छे से बना है। तो आप इस तरह से बनाएगा इस मकर संक्रांति में, और मकर संक्रांति को बहुत ही अच्छे से एंजॉय कीजिएगा। तो चलिए इसकी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर ले लिया है मैंने 300 ग्राम गुड़। गुड़ जो मार्केट से मिलता है, गुड़ गुड़ का गुड़ नहीं मिलता है, उसी को मैंने लिया है, उसको तोड़ लिया है इस तरह से। बिल्कुल तोड़ने से बहुत आसानी से मेल्ट हो जाएगा। और यहाँ पर जितना गुड़ उससे 3 भाग ज़्यादा मैंने ले लिया है मुरमुरा। और ये बिल्कुल देसी स्टाइल में गांव में ही चूल्हे में बनाया गया है ये मुरमुरा, बहुत ही क्रिस्पी है ये देखिए, कोई मार्केट से ख़रीदा नहीं गया है, ये गांव का मुरमुरा है, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। देखिए हमारा मुरमुरा बहुत ही क्रिस्पी है। अगर ये आपका मुरमुरा थोड़ा सा क्रिस्पी नहीं, नहीं है तो आप इसको कढ़ाई में थोड़ा सा भून लीजिएगा तो क्रिस्पी हो जाएगा, क्योंकि इसमें थोड़ा सा क्रिस्पीनेस अच्छा लगता है इस लड्डू में। तो यहाँ पर ले रही हूँ मैं 1 चम्मच घी। घी से गुड़ में एक अलग सा चमक आता है और स्मेल तो आता ही है बहुत अच्छा सा। तो आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन अच्छा लगता है। और घी को चारों तरफ मैंने थोड़ा सा फैला लिया है और इसमें मैं गुड़ को डाल दूंगी। अब इसको मीडियम फ्लेम में हम पकाएंगे, बहुत ही झटपट बन जाता है। अब देखिए मैं 2-3 मिनट के बाद आपको दिखा रही हूँ, गुड़ हमारा मेल्ट हो चुका है। अब इसको चलाते रहेंगे, वरना नीचे से थोड़ा जल जा, जल सकता है, तो इसको चलाते रहेंगे। देखिए मैंने इसको लगभग 2 से 3 मिनट तक ऐसे ही चलाया है। अब अच्छे से बबल्स भी आ रहा है इसमें। मकर संक्रांति में हर कोई बहुत तरह से पकवान बनाते हैं, तिल के लड्डू और मुरमुरा का, सेव का और मुआ का, किसी के भी लड्डू बना सकते हैं।
देखिए गुड़ इस तरह से पानी में मैं थोड़ा डाल के दिखा रही हूँ। गुड़ हमारा रेडी नहीं हुआ है, ये बिल्कुल रस्सी की तरह फैल रहा है। तो इसको हमको और एक मिनट से कम टाइम इसको पकाना है। देखिए मैं इसको चलाते रहूँगी। और बच्चे लोग का ये फेवरेट बहुत होता है इस सीज़न में, खाने में खाने में ठंड के सीज़न में सीज़न में तो बहुत ही अच्छा लगता है। आप एक बार बनाओ और स्टोर करके रख दो, बहुत दिन तक चलेगा। फिर से आपको दिखा रही हूँ, पानी में थोड़ा सा डाल के इसको बीच बीच में चलाते रहेंगे। देखिए मैं इसको आपको पटक के दिखा रही हूँ, इसका कड़कपन आवाज़ आ रहा है। देखिए बहुत आसानी से तोड़ रहा है, मतलब गुड़ हमारा रेडी हो चुका है। अब इसको हम फ्लेम बिल्कुल भी लो कर देंगे या तो बंद भी कर देंगे। तो यहीं पर थोड़ा थोड़ा मुरमुरा डाल के इसको अच्छे से मिलाएंगे। देखिए इस तरह से इसको मिलाएंगे। आप चाहे तो कढ़ाई को थोड़ा सा पकड़ लीजिए कपड़े कपड़े की मदद से या किसी की भी मदद से। अब इसको इस तरह से मिलाते रहेंगे। इतने से ही गुड़ में हमारा सारा मुरमुरा हो गया। देखिए आप थोड़ा सा जो बचा है उसको भी मैं डाल दूंगी। देखिए बिल्कुल खाली हो गया। अब इसको अच्छे से मिला लेंगे। अभी जो करना है हमको, इसका जो प्रोसेस है अभी फास्ट फास्ट करना है, वरना ये तुरंत ही जम जाएगा, क्योंकि अभी ठंडी का मौसम है, बहुत ज़्यादा ठंडी पड़ा है, तो ये बहुत ज़्यादा जल्दी ठंड हो जाएगा, तो ये लड्डू हमारा नहीं बनेगा। तो इसको आप बहुत ही जल्दी जल्दी बनाएंगे। देखिए कितने अच्छे से दिख रहा है हमारा मुरमुरा, गुड़ से बिल्कुल अच्छी तरह से कोट हो गया है। अब इसको जल्दी जल्दी हम शेप दे देते हैं। आप चाहे तो छोटा शेप या बड़ा शेप कर सकते हैं, आपकी मर्जी। देखिए इस तरह से बिल्कुल, लेकिन बहुत ही जल्दी करना है। देखिए लड्डू हो गया हमारा। ये लड्डू खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। आप स्टोर करके एक महीने तक भी खा सकते हो। देखिए अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगे लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और साथ में बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। प्लीज़ मत भूलिएगा, प्लीज़ एक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स, ताकि मैं ऐसे ही न्यू न्यू वीडियो आप लोगों के साथ शेयर कर सकूं। और ये देखिए इसी तरह से बिल्कुल हम सारे लड्डू को बना लेंगे।
अब जो लास्ट में थोड़ा बच गया था वो थोड़ा सा सख्त हो गया था तो लड्डू का आकार नहीं बना था, तो मैं इसको क्या किया, थोड़ा सा ही गैस के ऊपर चढ़ा दिया तो थोड़ा सा गर्म हो गया तो आसानी से लड्डू बन गया। तो आप भी इसी तरह से कीजिएगा। अगर आपसे लड्डू ना बन रहा हो तो इसको थोड़ा सा गैस के ऊपर रख दीजिएगा लो फ्लेम में, तो आपका हो जाएगा। देखिए हमारा लड्डू बिल्कुल बन के रेडी हो गया, बहुत अच्छी तरह से बन गया है और इसका कलर भी बहुत बढ़िया आया है। देखिए एक भी दाना नहीं निकल रहा है। तो इसी तरह से आप इस संक्रांति में बनाइए लड्डू और आपके घर में सबको खिलाते रहिए मुरमुरा का लड्डू। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए और ऐसे ही मैं आप लोग के साथ और एक न्यू वीडियो के साथ फिर से मिलूँगा। तो तब तक के लिए thank you, फिर मिलते हैं फ्रेंड्स। हैप्पी Makar-Sankranti.